OLED क्या है? OLED organic light emitting diode को सन उन्नीस सौ सत्तासी को Ching Wan Tang और Steven Van Slyke द्वारा पहला OLED डिवाइस बनाया गया था। इसका इस्तेमाल टीवी डिस्प्ले के अंदर किया जाता है। दरअसल ये एक कार्बनिक पार्टिकल की एक परत होती है, जो टीवी डिस्प्ले में फिट की जाती है। और तो और इसका इस्तेमाल स्मार्टफोन, लैपटॉप में डिजिटल डिस्प्ले बनाने के लिए भी किया जाता है। ये QLED से अलग तरीके से काम करती है। QLED डिस्प्ले के अंदर लाइट को उत्पन्न करने के लिए backlight unit की जरूरत पड़ती है, लेकिन OLED डिस्प्ले खुद लाइट उत्पन्न करती है। इसे किसी backlight unit की जरूरत नहीं पड़ती है। Thank you.